हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने देखिए हमको कमेंट करके पूछा है, तो आज हम उन्हीं के क्वेश्चन का हम जवाब देने वाले हैं। तो उन्होंने पूछा है, I am twenty three year old and I want four lakh four lakh personal loan, it is possible for me to get loan from S B I. तो ये जानना चाहते हैं कि उनको एस बी आई से चार लाख का personal loan चाहिए और उनकी एज तेईस साल है, तो क्या क्या वहाँ उनको वहाँ से personal loan मिल जाएगा, क्या Eligibility चाहिए होंगी, क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है इस समय personal loan का, और Monthly EMI हमारी क्या बनेगी। तो इन सब का आज हम जवाब देंगे आपको इस वीडियो में। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं EMI कैलकुलेट करने, तो उसके लिए हम गए बेस्ट EMI Calculator पर। यहाँ पे आप अपना home loan, personal loan, car loan, किसी का भी बस अमाउंट, इंटरेस्ट रेट और टेन्योर डाल के अपना Monthly EMI चेक कर सकते हो। तो उन्होंने पूछा था मुझे personal loan चाहिए चार लाख का, तो मैंने यहाँ अमाउंट डाल लिया चार लाख रुपए। फिर यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट जानने के लिए हम चलते हैं इनकी ऑफिशियल साइट पर एसबीआई की। तो यहाँ पे काफ़ी स्कीमें चल रही हैं जिससे आप लोन ले सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं दिखा दूँ आपको, यहाँ पे एक स्कीम चल रही है एक्सप्रेस इलाइट स्कीम, ठीक है। इसके थ्रू आपको 9.60 से 11.10 तक का personal loan मिल जाएगा। बस एक्सप्रेस इलाइट स्कीम में है कि अगर आपका जो जो सैलरी आती होगी जिस भी अकाउंट में, तो वो एसबीआई में आनी चाहिए, तो आपको यहाँ पे 9.60 तो 11.10 पे यहाँ पे personal loan पे इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा। तो ये उनके लिए है जिनकी सैलरी एसबीआई के सैलरी अकाउंट में क्रेडिट होती होगी। और अगर आपकी सैलरी आपके एसबीआई में नहीं क्रेडिट होती है तो यहाँ पे आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिलेगा वो मिलेगा 9.85 टू 11.35%, ठीक है। फिर आप नीचे आइएगा तो और आप ये देख लेते हैं कि एक है SBI quick personal loan है, तो यहाँ पे आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग हो रही है ten point eight five to twelve point eight five percent. अगर आप क्विक personal loan लेना चाहते हो तो आप यहाँ से ले सकते हो, तो यहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इनकी elite scheme, express elite scheme के थ्रू लेना चाहते हो तो आपका अगर सैलरी अकाउंट है भी तो आपको सब कम इंटरेस्ट रेट पर मिल जाएगा personal loan. अगर नहीं भी है तो भी आपको ठीक ठाक इंटरेस्ट रेट पर यहाँ पे मिल रहा है नाइन पॉइंट एट फाइव से इलेवन पॉइंट थ्री फाइव। तो मैंने मान लीजिए कि आपका अकाउंट नहीं है तो मैंने नाइन पॉइंट एट फाइव मान लिया मोटा मोटा। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर आपका सिविल स्कोर जो है यहाँ पे देखा जाता है, अगर आपका सिविल स्कोर जो है वो 750 के अबव है तो आपको जो है बैंक लोएस्ट इंटरेस्ट रेट पर जो है personal loan प्रोवाइड करेगी। वहीं अगर आपका जो सिविल स्कोर है वो थोड़ा सा डाउन है तो आपको थोड़ा हाई इंटरेस्ट रेट देना पड़ सकता है। तभी यहाँ पे वो जो स्कीमें लिखी हुई जैसे 9.85 जिनका मान लीजिए लो, जिनका हाई सिविल स्कोर है 750 के अबव है, तो उनको इस इंटरेस्ट रेट पर भी यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जा सकता है। और अगर अगर आपका सिविल स्कोर डाउन है तो उनको भी 11.35% पर भी लोन दिया जा सकता है। जितना हाई से हाई लग सकते हो वहाँ पे लगाते हैं। तो अब हम देख लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने इंटरेस्ट रेट मान लिया था 9.85%। मान लीजिए आपका अकाउंट नहीं है जिसमें आपकी सैलरी क्रेडिट होती होगी एसबीआई के, तो मान लीजिए वो नहीं अगर है तो आपको तो और इससे भी कम इंटरेस्ट रेट पर यहाँ पे लोन मिल जाएगा। टेन्योर उन्होंने बताया नहीं, तो चलिए मैं पाँच साल का पहले सेलेक्ट करके बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपका Monthly EMI जो बनेगा वो बनेगा आठ हज़ार चार सौ उनहत्तर रुपये। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको एक लाख आठ हज़ार एक सौ साठ रुपये। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी पाँच लाख आठ हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो यहाँ पे चार लाख का उन्होंने लोन लिया था, उस पर आपको एक लाख आठ हज़ार एक सौ साठ रुपये यहाँ पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो टोटल इतना बन गया। तो प्रिंसिपल लोन अमाउंट आपका देख लीजिए, जो आपने चार लाख का लिया seventy eight point seven percent है, टोटल इंटरेस्ट आपका twenty one point three percent है। फिर नीचे आइएगा तो मान लीजिए यहाँ पे ईएमआई की स्टार्टिंग लिखी, मान लीजिए जून जून महीने से आपकी फर्स्ट ईएमआई चालू हुई, तो यहाँ आप ग्राफ से देख सकते हो पूरा 2022 का ग्राफ बना हुआ है जिसमें ये ग्रीन वाला सेक्शन है, ये आपका जो है प्रिंसिपल है, जो आप इस साल चुकाओगे वो होगा सैंतीस हज़ार दो सौ आठ रुपये, और जो आप इंटरेस्ट चुकाओगे इस साल वो चुकाओगे बाईस हज़ार सतहत्तर रुपये। ऐसे आप 2023 का देख सकते हो, ऐसे आप 2024 का देख सकते हो। डिटेल में यहाँ पे इन्फॉर्मेशन काफ़ी आपको मिल जाएगी। फिर आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे ईयरली और मंथली वाइज भी आपका दिया हुआ है। तो मैंने बताया जैसे जून महीने में आपकी फर्स्ट ईएमआई चालू हुई तो उसका आप प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग चेक कर सकते हो यहाँ से। तो प्रिंसिपल बनेगा पाँच हज़ार एक सौ पिचासी, इंटरेस्ट बनेगा तीन हज़ार दो सौ तिरासी रुपये। टोटल पेमेंट जो आपको करनी होगी वो करनी होगी आठ हज़ार चार सौ उनहत्तर, जो आपका बैलेंस अमाउंट होगा उससे यहाँ से लेस हो जाएगा। चार लाख में से पाँच हज़ार एक सौ पिचासी लेस होगा तो बचे तीन लाख चौरानवे हज़ार आठ सौ चौदह रुपये, जो आपके लोन अमाउंट का one point three zero percent होगा। तो यहाँ काफ़ी डिटेल में आप चेक कर सकते हो अपने हर ईयर और हर मंथ का यहाँ पे डिटेल में देख सकते हो। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा। अगर आप होम लोन लेने जा रहे हो, personal loan लेने जा रहे हो या तो कार लोन भी लेने जा रहे हो, तो आप यहाँ से बस अमाउंट, इंटरेस्ट रेट और टेन्योर डाल के सेलेक्ट कर सकते हो। तो अब हम यहाँ से थोड़ा सा जैसे वो करके देते हैं, जैसे मैंने चार लाख यहाँ पे डाला था, यहाँ पे ए nine point eight five percent यहाँ डाला था और टेन्योर, अब टेन्योर हम जो है तीन साल के लिए एक देखते हैं, तो यहाँ पे क्या आपको अंतर आएगा। तो यहाँ पे लोन ईएमआई जो बनेगी आपकी वो बनेगी बारह हज़ार आठ सौ उन्यासी रुपये। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा तिरसठ हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये। देखिए इंटरेस्ट आपका कम हो गया, भले ईएमआई आपका थोड़ा सा बढ़ गया लेकिन इंटरेस्ट आपको कम देना पड़ रहा है। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी चार लाख तिरसठ हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये। फिर यहाँ आप चार्ट में देख सकते हो आपका इंटरेस्ट वाला जो सेक्शन था वो थर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट सिर्फ बचा है। तो ऐसे ही आप डिटेल में यहाँ पे अपना टेन्योर आगे टेन्योर बढ़ा के और घटा के यहाँ से डिटेल में चेक कर सकते हो कि आप कितनी ईएमआई दे सकते हो, यहाँ पे आपकी क्या Monthly EMI बनेगी। तो इस साइट पर विजिट करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम आपको एक साइट के बारे में बताते हैं, All Banks Loan ऑफर। यहाँ पे आपको सारे बैंकों के important home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan से रिलेटेड इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे और कुछ अगर डिस्काउंट ऑफर चल रहे होंगे तो वो आपसे आपको मिल जाएंगे। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा। अब हम लोग देख लेते हैं कुछ और से कुछ और यहाँ पे फीचर्स क्या मिलते हैं हमको एसबीआई के personal loan में।
तो यहाँ पे individual individuals having salary account with any other, अगर किसी और भी किसी और भी बैंक में उनका सैलरी अकाउंट है तो भी यहाँ से यहाँ पे personal loan के लिए अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे मिनिमम नेट मंथली इनकम जो है उनकी पंद्रह हज़ार रुपये होनी चाहिए। ईएमआई रेशियो जो है वो लेस देन फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। मान लीजिए उनकी बीस हज़ार सैलरी है तो उनकी जो ईएमआई होगी वो दस हज़ार के नीचे ही बननी चाहिए। तो ये यहाँ पे दिया जाता है। एम्प्लॉयज़ वर्किंग विद, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट का में हो या स्टेट गवर्नमेंट में हो या क्वैसी गवर्नमेंट में हो, central and state PSUs में हो, cooperative private and public limited में हो, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में हो, तो ये सब लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे personal loan के लिए। मिनिमम एज जो उन्होंने पूछी थी कि उनके जो हमारे सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनकी एज तेईस साल है तो उनको लोन मिल जाएगा, तो हाँ बिल्कुल आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे एज जो है इक्कीस साल से अट्ठावन साल के बीच में चाहिए होती है। मिनिमम सर्विस जो है ऑफ वन ईयर, अगर आप कोई प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो तो आपको एक साल तक मतलब लगातार जो नौकरी आप कर रहे होगे जिस भी फील्ड में होगे तो वो करते रहनी चाहिए, चाहे चाहे किसी भी उसमें हो, आप चाहे सरकारी में हो चाहे प्राइवेट में हो। लोन अमाउंट यहाँ से आप कितना ले सकते हो, मिनिमम चौबीस हज़ार ले सकते हो और मैक्सिमम यहाँ से बीस लाख तक का यहाँ पे personal loan अमाउंट आप ले सकते हो। अब हम देख लेते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे टेन्योर आप छः साल के लिए ले सकते हो। मिनिमम मंथली सैलरी आपकी पंद्रह हज़ार होगी। प्रोसेसिंग फीस आपकी डेढ़ परसेंट लगेगी जो कि मैक्सिमम पंद्रह हज़ार तक जाएगी आपकी। फिर यहाँ पे नीचे आएगा तो इंटरेस्ट रेट लिखे हुए हैं डिटेल में, मैंने आपको बता दिया इंटरेस्ट रेट कैसे आप देख सकते हो। अब हम कुछ और बैंकों से कंपैरिजन कर लेते हैं एसबीआई का personal loan से। तो एसबीआई का जो स्टार्टिंग है नाइन पॉइंट सिक्स जीरो से थर्टीन पॉइंट एट फाइव परसेंट तक गया है। H D F C ten point two five to twenty one percent है। I C I C I bank ten point two five percent से स्टार्टिंग है। एक्सिस बैंक भी ten point two five percent से स्टार्टिंग है। Kotak Mahindra bank ten point seven five percent से स्टार्टिंग है। IndusInd bank ten point four nine percent से स्टार्टिंग है। I D F C first bank ten point four nine to twenty three percent है। बजाज फाइनेंस आपको तेरह परसेंट पर देता है और टाटा कैपिटल आपको ten point nine nine percent पर यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा है personal loan पे इंटरेस्ट रेट। अब यहाँ पे नीचे चलते हैं तो यहाँ पे जैसे एक्सप्रेस क्रेडिट कार्ड में प्रोसेसिंग फीस और चार्जेस क्या लगेंगे, तो यहाँ प्री पेमेंट चार्जेस आपके लगेंगे। एसबीआई एक्सप्रेस क्रेडिट में तीन परसेंट ऑन प्रीपेड अमाउंट यहाँ लगेगा। पेनल्टी इंटरेस्ट अगर आप मान लीजिए जो अपनी ईएमआई भरते हो तो उसमें अगर लेट कर देते हो तो दो परसेंट पर मंथ ईएमआई का लगेगा आपका यहाँ पे। फिर यहाँ S B I quick personal loan है, यहाँ भी पेनल्टी आपका दो परसेंट लग रहा है और प्री पेमेंट चार्जेस तीन परसेंट लगेंगे प्रीपेड अमाउंट का। फिर यहाँ S B I Kavach personal loan भी है, ये उनके लिए है जो जो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट होते हैं तो उनके लिए यहाँ पे है S B I Kavach personal loan आप ले सकते हो। तो यहाँ पे कोई प्रोसेसिंग फीस, कोई प्रीपेमेंट चार्जेस, फोरक्लोजर चार्जेस यहाँ पे कोई नहीं। S B I pension loan भी है कि अगर आप, अगर मान लीजिए आपकी पेंशन चलती है तो भी आप यहाँ से लोन ले सकते हो। बस पेंशन आपको कुछ डॉक्यूमेंट दिखाने होते हैं तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो SBI pension loan के लिए। फिर types of SBI personal loan यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे SBI credit personal loan है तो ये किन के लिए होता है, for salaried account holder at SBI to meet their personal requirement. उनके कोई भी पर्सनल रिक्वायरमेंट के लिए उनका अकाउंट जो है वो जिनकी सैलरी है जो वो SBI में क्रेडिट होती होगी तो यहाँ पे उनको मिल जाएगा अप टू बीस लाख तक का लोन, छः मंथ से छः साल तक के लिए आप यहाँ पे लोन ले सकते हो। क्विक personal loan है यहाँ पे, यहाँ पे भी बीस लाख का ले सकते हो, छः मंथ से छः साल तक, डेढ़ परसेंट यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस लगेगी। फिर SBI Covid personal loan है, ये कोविड ट्रीटमेंट के लिए होगी आपकी या आपकी कोई फैमिली मेम्बर में अगर कोई बीमार है तो आप उनके लिए ले सकते हो। यहाँ पे आप पच्चीस हज़ार से पाँच लाख तक का personal loan ले सकते हो, पाँच सालों के लिए, प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे कोई नहीं लगती है। SBI pension loan है जैसे, तो ये आप किसको किसको मिल सकता है, जैसे for central state government employ तो होंगे तो अगर आपको चौदह लाख तक का मिल जाएगा। फॉर डिफेंस पेंशनर है तो भी आपको चौदह लाख तक का मिल सकता है। फॉर फैमिली पेंशनर है तो आप आपको अप टू पाँच लाख तक का यहाँ पे लोन अमाउंट मिल सकता है। टेन्योर जो है यहाँ पे पाँच साल, सात साल और पाँच साल है। एलिजिबिलिटीज़ क्राइटेरिया मैंने बताया कि आपको मंथली जो सैलरी है वो आपकी पंद्रह हज़ार रुपये होनी चाहिए। अगर सैलरी अकाउंट है तो आपको जो है इंटरेस्ट रेट कम पे मिलेगा, अगर सैलरी अकाउंट नहीं है तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देना पड़ सकता है। फिर हम नीचे चलेंगे तो यहाँ पे कुछ Documents देख लेते हैं। तो Documents के लिए आते हैं। Documents आपको बहुत ही मिनिमम Documents रिक्वायर होते हैं personal loan में। जैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म भर के देना होगा पासपोर्ट साइज फोटो के साथ, फिर आइडेंटिटी प्रूफ देना होगा जैसे passport, PAN card, voter ID card, driving licence, Aadhaar card, ये दे सकते हो। एड्रेस प्रूफ के लिए आप ration card, bank account statement, passport, driving licence, electricity bill, telephone bill, sales deed, property purchase agreement, Aadhaar card, ये सब यहाँ पे दे सकते हो एड्रेस प्रूफ के लिए। इनकम प्रूफ के लिए आपको क्या दिखाना होगा, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दिखाना होगा। जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी क्रेडिट होती होगी तो उसका यहाँ पे स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा। सैलरी स्लिप आपको दिखानी पड़ेगी, इनकम टैक्स रिटर्न आपको दिखाना पड़ेगा और फॉर्म सिक्सटीन दिखाना पड़ेगा। जिस भी कंपनी वगैरह में आप काम करते हो तो वहाँ से मिल जाएगा। और भी कोई और Documents है जो आप SBI आपसे मांग सकता है। तो ये मिनिमम डॉक्यूमेंट होगा जो आपके personal loan के लिए रिक्वायर होंगे। तो I hope उनको जो जिन्होंने क्वेश्चन पूछा था उनको सारे सवालों के जवाब उनको यहाँ से मिल गए होंगे। तो अगर वीडियो और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो और अगर आपका कोई क्वेश्चन वगैरह है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके यहाँ से कोई भी वीडियो के कमेंट में आप कमेंट कर दीजिएगा, तो आप यहाँ से हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।